चित्मानी सिखर यात्रा तृत्तिय वाग संसिती खंड लेखक डॉक्टर प्रणाउं पंडिया जियोतिर मली द्वारा लखाये प्राण प्रत्य वर्तन सत्र परिवार मा आवेलू विग्न सिवीर मा आवेला साथकोने दर्रोज गुरुदेवनी मलवान अलख्थी समय मलतो हतो ते वकते साथक एकलो रहितो गुरुदेव साथे साथना उपासना विशेचार्चा करवानी संपोन छोट रहिते तेमनी लोकी कने आत्मिक समस्या होने पूर्तु महतो आपीने गुरुदेव साथा आता गुजराथी आवेला एक साथक नरेंद्र भाईए गुरुदेव आगळे विचित्र समस्या रजुकरी तेमने कहिऊं कि आप जणा हो छो के गहत्री मंत्रनी उपासनाती तर्तच कल्यान थाएचे परन्तु मूतो जिहारे पन चपकरवा ब्यसो छो तेमनी वास साबली तो गुरुदेव नही तेमना पारिवारीक जीवन मांच साथनानु विच्ना जुआवी जाएचे तेमनों समाधान करता गुरुदेवे कहिऊं कि तमें पत्नी साथे सन्मान थी वर्तो तेनी साथे क्रोर वेवर करवाती इच साथनामा विच्ना आवी जे नरेद्रबाई ये कहिऊं कि होतो पत्नीने कदापी हाद पन नती अटकारतों ते बो उच्छु बनेली जे औने क्यारेक तो नुक्षान पन करिवे जे चे ते शिक्षी ताने सन्सकारी नव हो थी मारे गेर आवता आवता लोकोपन परेशान थाईचे ते थी क्यारेक तमका उचुखरों गुरुदेवे कहिऊं के तमका विश्नै ते शिक्षी ताने सन्सकारी नथी तेना माटे तमे पन जवाबदार चो एक पीतानी जेम सिखा मणा आपया पची गुरुदेवे कहिऊं के पत्नीनी पीडा आपया पची तमारी चेतना मा मेठेली प्राण शक्ती खोगोबामे चे ग्यात्री सद्ना मा प्राण शक्ती जुमात्वान आधार चे जो तेक्षुप्त थाई जाए तो पची उपासना मा मन कैरी तेला पची वीगनो जावे ने नहर गर्ती आवेला एक साथ तक राधा बल्लबे कहिऊं के मने उपासना कर्या पची गुस्तो खुबावे चे तेव पांच लाग न अनुष्टान करता था एक वर्ष्मा धियान साथे पांच लाग चप पुरा करवाना दर्रोज एक जर गैत्री मत्रान चप करवाना नव पासे फरक्ता नहीं। गुरुदेवे राधा वल्लबने खुब जीनी जनी बावत पुछी ते बत्तु साबल्या पची अने तेमना चेहरा ने ध्यानती जोया पची तेमने गयों के तमारे ब्रह्मचर्य पर विशेस ध्यान आप्पू जोयें। योन पवित्रता अने सायम अने बावत ना डील राखवाना कारणेंच तमारों सोबाव ठीडियों थे गयोंचे। उपासना तीजी आतनों बावल्लाणेचे। प्राण्शक्तीनों संचय थाईचे। ते बद्धो भुगवास्तामा नष्ट थाईचे। गुरुदेवे सल्ला आपी कि गयत्री साथक अने उपास न करवा लाग्या। एकज वर्षमा भहिरवनी साथना सपर थाईगे। साथकने तेमनों अवास संब्लायों। तेमने हाजुगारी जोयू तो तियां कोई नोहतू। अगर पाचल पर जोयू। परन्तो तियां कोई देवी शक्तिना धर्षन ना थाया। तेमने पुछियू कि आप कौन जवाब मलेव कि मुँँ भहिरव उचू। पुछियू कि तमे सामे केम न थी आवता। तो जवाब मलेव कि गायतरी साथना सामे विजी बक्ती साथनाओ पाची पड़ी जाईचे। गायतरी साथकने इटलू तेज आवी जाईचे कि विजी साथनाओना इस्टतियों सामे अविशक्ता न थी, आ सांपड़ी माधवचारी आस्चरीमा पढ़िये। तेमने पुछ्यूं कि तोपची मने गहिद्री साथ्नानू पढ़ केम ना मढ़ियो। तो बहिरवे जवब आभियों कि ए साथ्नानी तमारा दोस दूर्भूणों बढ़ी गया छे। अवे तमारी साथ्नामा कोई अवरोद न थी, कुरुदेवे टुंकुमा आघटना संब्लावे। ए पचीते साथ्नानू संशाई दूर थे।